Hello guys, Twitter advertisement revenue to reportedly see 28% drop in 2023. Twitter के ADVERTISEMENT REVENUE 28% तक कम हो जाएगी 2023 में। तो एलॉन मस्क एक्वायर किए हैं ट्विटर को 44 बिलियन के लिए पिछले साल। Twitter income from advertising fall कर जाएगी 28% 2023 में। अ क्लोज बाई वॉच फोरकास्ट ने ट्यूसडे को कहा है एज द प्लेटफॉर्म स्ट्रगल कर रहा है, संघर्ष कर रहा है under the ownership of Elon Musk. Analyst at the Insider Intelligence ने कहा है कि उन्होंने स्लैश किया है earlier world wide revenue estimate को 4.74 billion by more than a third to 2.98 billion रफली as a trust in the platform deteriorate. तो 4.74 बिलियन जब वो कमा रही थी ट्विटर, उससे आने वाले मतलब कुछ ही महीनों में उसका रेट घर के 2.98 बिलियन हो गया, यानी समझ लो 2 बिलियन का गैप आ गया, क्योंकि लोगों का एलॉन मस्क पे ट्रस्ट कम होता जा रहा है। Biggest platform Twitter ad business is that advertisers don't trust Musk, said Jasmine Enberg, principal analyst at Insider Intelligence. सबसे बड़ी समस्या ट्विटर के ऐड के साथ ये है कि जो ट्विटर में जो ऐड का बिजनेस चलाते हैं, वो जो एडवर्टाइजर्स हैं वो एलॉन मस्क के ऊपर भरोसा नहीं करते। ऐसा जैस्मिन एनबर्ग ने, जो कि प्रिंसिपल एनालिस्ट हैं इनसाइडर इंटेलिजेंस के, उन्होंने कहा है ट्विटर को ज़रूरत है अनरेवल करने के लिए मस्क के पर्सनल ब्रांड को कंपनीज के कॉर्पोरेट इमेज से टू रिगेन करना एडवर्टाइजर ट्रस्ट एंड दोबारा ब्रिंग बैक एड डॉलर्स। उन्होंने ऐड किया, Musk tumultuous takeover of Twitter has already seen several major advertisers suspend their activity on the platform after Tesla tycoon loosened the reins on the content moderation and laid off over half of 7,000 strong workforce. तो ट्विटर पे जो वर्कफोर्स था उसके हाफ को एलॉन मस्क ने हटा दिया। मान लो 7,000 था तो उसका हाफ 3,500 वर्कफोर्स को हटा दिया गया। साथ में कुछ चार्ज लेने लगा एलॉन मस्क जी, तो उससे भी एडवर्टाइजर्स ने जो करते थे वो भी नहीं हटा दिया गया। According to research firm Pathmatics, in January 14 of the top 30 advertisers on Twitter stopped advertising on the platform since Musk took charge on October 27. 27 अक्टूबर से मस्क ने सबके लिए कंपलसरी कर दिया कि उनको चार्ज देना होगा, इसलिए 30 में से 14 एडवर्टाइजर्स ने तुरंत रोक दिया अपना एडवर्टाइजिंग करना। इनसाइडर इंटेलिजेंस ने नोटेड किया कि जो मस्क का एफर्ट है बिल्ड करने के लिए सब्सक्रिप्शन सर्विस, वो ज़्यादा मेकअप नहीं करेगा लॉस्ट एड रेवेन्यू के लिए। मस्क लीडरशिप ने कूल किया है ट्विटर रिमेनिंग यूजर्स को, जिसमें इनसाइडर चैलेंज फोरकास्टिंग करेगा 2 minute drop in a time spent on the platform to 34 minute per day. हर दिन जो लोग 34 मिनट अब टाइम स्पेंड कर रहे हैं, पहले वो 36 मिनट था, अब 34 मिनट हो गया है।
और जो टिकटॉक यूज़र्स हैं, वो अभी भी ऐप में ऑलमोस्ट एक घंटा समय बिताते हैं। इंसाइडर इंटेलिजेंस ने कहा है कि जो ड्रॉप है यूज़र्स में, वो proliferation of the hateful content, technical glitches on the platform as well as failure to expand into social video and pose a challenge to TikTok. तो जो इंसाइडर इंटेलिजेंस ने कहा है कि ड्रॉप जो हुआ है, वो proliferation of the hateful content, बुरी कंटेंट आ रहे थे उसमें, टेक्निकल ग्लिचेस था प्लेटफॉर्म पे, मतलब टेक्निकल कोई हैक कर रहा था तो उसको लेकर भी दिक्कतें थी, साथ में फेलियर था एक्सपेंड करने में सोशल वीडियो में। ट्विटर एंगेजमेंट जो है हैवीली डिपेंडेंट था न्यूज़ साइकिल पे, ऐसा एनबर्ग ने कहा। और टेक ओवर सागा का इसने कॉस्ट करी है spike in time spent in 2022 that has now dissipated as users have lost interest in Musk antics. तो लोग अब एलॉन मस्क के ऊपर से भरोसा खो रहे हैं, इसीलिए वो ट्विटर कब छोड़ते जा रहे हैं। मस्क स्पीक किया मेजर मार्केटिंग कॉन्फ्रेंस में माइमी में 18 अप्रैल को, likely to effort to woo back major advertisers to Twitter. तो एलॉन मस्क 18 अप्रैल को कोशिश करेंगे कि जो मेजर एडवर्टाइजर्स जो छोड़ के गए हैं ट्विटर को दोबारा आ जाएं। Musk bought Twitter for 44 billion though he has since written down company's value to half that. तो कंपनी की वैल्यू अब 20 बिलियन या 22 बिलियन रह गई है और मस्क ने इसको 44 बिलियन में खरीदा था। तो गाइस तब तक के लिए good bye, tata, bye bye.